हेलो, वेलकम बैक बच्चों, मैं सुनील पांडे आप सबको अपने इस चैनल pandey sir ki class में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कक्षा सात की पुस्तक Atit se vartman, अध्याय चार, mughal samrajya भाग वन। तो आइए अध्याय शुरू करते हैं। सल्तनत काल के राजा और राजवंशों के बारे में हमने पहले ही पढ़ा है। इस काल का आखिरी महत्वपूर्ण राजा फिरोज शाह तुगलक था, जिसके मरने के साथ ही सल्तनत में बिखराव और कमजोरी आने लगी। राजा का नियंत्रण अपने शासन क्षेत्र पर से ढीला पड़ने लगा। इसी क्रम में तुर्क आक्रमणकारी तैमूर ने तेरह सौ अंठानवे निन्यानवे में भारत पर आक्रमण कर दिल्ली सल्तनत की रही सही प्रतिष्ठा भी समाप्त कर दी। इस आक्रमण के बाद अफगानों ने अवसर पाकर दिल्ली सल्तनत का शासन अपने हाथ में ले लिया। सल्तनत का आखिरी राजवंश इन्हीं अफगानों में से एक समूह लोदियों द्वारा स्थापित किया गया था। इसके समय में दिल्ली सल्तनत का नियंत्रण आगरा, दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों तक सीमित हो गया था। सल्तनत की इस कमजोरी का लाभ उठाकर भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में कई राज्य बन गए। इनमें गुजरात, बंगाल, जौनपुर, मालवा, दक्षिण भारत के राज्य और राजपुताना में मेवाड़ का राज्य प्रमुख था। ये सभी राज्य आपस में लड़ते रहते थे। इनमें सबों की इच्छा दिल्ली पर अधिकार करने की थी, क्योंकि वह अभी भी राजनीतिक शक्ति और प्रतिष्ठा का प्रतीक था। वस्तुतः दिल्ली सल्तनत काल में लगभग 300 वर्षों तक राजधानी रही थी। यहाँ से भारतवर्ष के अधिकांश हिस्सों पर शासन किया जाता था, इसलिए यह शहर एक तरह से भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर था। इन छोटे राज्यों में ही bihar में नूहानी अफगानों का शासक था। इस राज्य के अधीन फरीद या शेर खां का सासाराम पर नियंत्रण था। वह अपनी योग्यता के बदौलत नूहानी राजाओं के काफी करीब आ गया था। धीरे धीरे शेर खां ने bihar में अपने को प्रभावी बनाया और आगे नूहानी शासकों के स्थान पर स्वयं bihar का शासक बन गया। bihar के इस बदलाव से पड़ोसी बंगाल के अफगान शासकों के साथ शेर खां की संघर्ष की स्थिति बन गई। बंगाल के शासक शेर खां के इस बढ़ते प्रभाव से चिंतित थे। 1538 ईस्वी में दोनों के बीच युद्ध हुआ। इसमें शेर खां की जीत हुई। इसके साथ ही वह भारत का सबसे शक्तिशाली अफगान शासक बन गया। लगभग इसी समय काबुल और कंधार के शासक बाबर के भारत पर आक्रमण हुए। बाबर स्वयं इस समय के हिंदुस्तान के विषय में अपनी आत्मकथा में लिखता है कि जब उसने हिंदुस्तान पर विजय प्राप्त की, उस समय सारा हिंदुस्तान किसी एक शासन के अधीन नहीं था। अर्थात यहाँ अनेक छोटे-छोटे राजा राज्य करते थे और उनमें से प्रत्येक अपने को सम्राट समझता था। आपने निरंतर भारत पर होने वाले विदेशी आक्रमणकारियों के विषय में पढ़ा है। वस्तुतः भारत पर बाहरी लोगों द्वारा आक्रमण हमेशा उत्तर पश्चिमी सीमा से होता आया था, क्योंकि उस क्षेत्र को सुरक्षित रखने के लिए शासकों द्वारा कभी भी ध्यान नहीं दिया गया। बाबर भी उसी रास्ते से भारत आया। वह अपने छोटे राज्य को बढ़ाने और भारत की संपदा एवं धन दौलत के विषय में सुनकर आया था।
तो आइए अब देखते हैं भारत में मुगल राजा की नींव। तो 1526 ईस्वी में बाबर अपनी घुड़सवार सेना, तोप जिसका उपयोग भारत में नहीं हो रहा था, बंदूक तथा घुड़सवार तीर अंदाज एवं आक्रामक युद्ध शैली के साथ पानीपत पहुंचा। यहाँ दिल्ली के अफगान शासक इब्राहिम लोदी के साथ उसका संघर्ष हुआ। इसमें बाबर की जीत हुई। बाबर के सहयोगी जीत के बाद धन लूटकर वापस लौटना चाहते थे, लेकिन उसने उन्हें समझाकर हिंदुस्तान में रहने के लिए राजी कर लिया। इस जीत के बाद बाबर ने कई ताकतवर अफगान सरदारों और महत्वपूर्ण राजपूत राजाओं का एक एक कर पराजित करते हुए अपने नए राज्य को भारत में स्थापित किए। इस क्रम में उसने 1527 में चित्तौड़ के शासन राणा सांगा और 1528 में चंदेरी के शासक मेदिनी राय और पंद्रह में पूर्वी भारत के अफगानों को पराजित किया। तो आइए अब देख लेते हैं मुगल कौन थे। मुगल जाति से तुर्क और दो महान मध्य एशियाई महत्वपूर्ण राजवंशों के वंशज थे। माता की ओर से ये मंगोल शासक चंगेज खां के उत्तराधिकारी और पिता की ओर से तैमूर के वंशज थे, लेकिन वे अपने को तैमूर के वंशज ही कहा करते थे, क्योंकि उनके महान पूर्वज तैमूर लंग ने तेरह में दिल्ली पर अधिकार किया था। आइए अब देखते हैं शेर खां का मुगलों के साथ संबंध। शेर खां कुछ दिनों तक बाबर के अधीन मुगलों की सेवा में भी रहा। वहां उसने मुगलों के कार्यकलापों को बारीकी से देखा, जिससे उसे निराशा हुई। उसने इसके बाद अपना पूरा ध्यान bihar में अपने शासन को मजबूत बनाने पर लगा दिया। उसने यहाँ अपने को मजबूत बनाते हुए मुगल बादशाह से सीधी लड़ाई के लिए तैयारी भी की। तो आइए अब देखते हैं हुमायूं तथा मुगल अफगान संघर्ष। बाबर अपने राज्य को बिना व्यवस्थित किए 1530 में मर गया। उसका बड़ा लड़का हुमायूं बादशाह बना। उसको शुरू से ही भारत में शासन कर रहे राजवंशों के शक्तिशाली विरोध का सामना करना पड़ा। सबसे प्रबल विरोध अफगानों की तरफ से हुआ, क्योंकि अफगान उस समय भारत में सबसे शक्तिशाली थे। उनका शासन भारत में कई हिस्सों में फैला हुआ था। अफगान विरोध का केंद्र bihar था। यहाँ शेर खां की लगातार प्रगति को देखकर हुमायूं ने सबसे पहले बंगाल को, जिस पर शेर खां का अधिकार हो गया था, जीतने का प्रयास किया। इसमें उसे सफलता भी मिली। शेर खां ने हुमायूं के बंगाल अभियान को नहीं रोका। मुगल बादशाह आठ महीनों तक वहां रहा। इस बीच शेर खां अपनी शक्ति को बढ़ाते हुए bihar के अतिरिक्त चुनार, बनारस, जौनपुर, कन्नौज को अपने अधिकार में कर लिया। इस तरह उसने हुमायूं के आगरा लौटने का मार्ग अवरुद्ध कर दिया।
आगरा में हुमायूं के भाइयों द्वारा राज्य प्राप्त करने के प्रयास के कारण उसे वापस लौटना पड़ा। इसी क्रम में चौसा और कन्नौज नामक स्थानों पर हुमायूं और शेर खां के बीच लड़ाई हुई। इसमें शेर खां सफल रहा और इस प्रकार उसने भारत में एक बार फिर अफगान राज्य को स्थापित किया। मुगल अफगान संघर्ष के इस दौर में अफगानों की जीत का पूरा श्रेय शेर खां की सफल कूटनीति को जाता है। तो आइए अब देखते हैं शेरशाह का शासन। शेर खां ने राजा बनने के बाद शेरशाह की उपाधि धारण की। उसने अपने पूरे राज्य में कानून और व्यवस्था स्थापित किए, क्योंकि मुगल और अफगान संघर्ष के कारण भारत का एक बड़ा क्षेत्र प्रशासनिक रूप से अस्थिर हो गया था। उसने स्थानीय जमींदारों से वसूल की गई लगान को भी सख्ती से प्राप्त किया। जमींदारों को किसानों से निर्धारित दर से अधिक लगान नहीं वसूलने की आज्ञा दे दी। शेरशाह के पहले किसानों से वसूली गई लगान को वे राजा के पास नहीं जमा करते थे। भू राजस्व निर्धारण के लिए एक तरीका अपनाया गया, जिसके तहत उपज की अलग अलग किस्मों पर राज्य को मिलने वाला लगान की दर अलग अलग तय की गई। राजस्व की दर उपज का एक तिहाई था। बुआई का क्षेत्रफल, फ़सल की किस्म और किसान द्वारा देकर एक पट्टे पर लिखा जाता था। सूखा या अकाल के समय लगान माफ़ था। संकट के समय कुएँ खुदवाने के लिए किसानों को धन उधार दिया गया तथा कृषि उत्पाद में वृद्धि के लिए नहरों का निर्माण भी करवाया गया। शेरशाह ने व्यापार के विकास पर भी पूरा ध्यान दिया। व्यापारियों से अच्छा व्यवहार करने का सख्त आदेश उसने अपने अधिकारियों को दे दिया था। व्यापारियों से पूरे राज्य में मात्र दो ही जगह कर लिया जाता था। चूँकि शेरशाह को अपने नए राज्य को मज़बूत करने के लिए पैसों की ज़रूरत थी, व्यापार से आय हो सकता था, इसलिए उसने व्यापार की उन्नति पर पूरा ध्यान दिया। शेरशाह ने व्यापार के विकास के लिए ही यातायात के साधनों को उन्नत बनाया, पुराने सड़कों की मरम्मत करवाई एवं कुछ नई सड़कों का निर्माण भी करवाया। सड़कों के किनारे प्रत्येक आठ किलोमीटर पर लोगों और व्यापारियों के विश्राम के लिए सरायों का निर्माण करवाया, जहाँ हिंदू और मुसलमान दोनों कर्मचारी रहते थे। व्यापार का विकास हो सके, इसके लिए व्यापारियों से लिए जाने वाले कर को फिर से तय किया गया। सरायों के आसपास गाँवों या छोटे शहरों को बसाया गया। आज भी आपको कई गाँवों एवं शहरों के नाम में सराय मिल जाएगा, जैसे मुगल सराय, दल सिंह सराय, बेगूसराय इत्यादि। दैनिक प्रशासन की व्यवस्था में शेरशाह ने सल्तनत काल में प्रचलित व्यवस्था को ही बनाए रखा। इसके विषय में आप अध्याय तीन में पहले ही पढ़े हैं। शेरशाह ने केवल उसे प्रभावी बनाया। इस प्रकार यह कहना सही होगा कि शेरशाह का शासनकाल मात्र पाँच वर्षों का रहा। उसके मरने के बाद ही उसका राज्य भी ज़्यादा दिन तक नहीं चल सका। उसके उत्तराधिकारी शेरशाह की व्यवस्था को संभाल नहीं सके। फिर भी कम समय में ही उसने जो कार्य कर दिए, जनता पर जितना प्रभाव इन कार्यों का हुआ, वह इतिहास में शेरशाह और उसके अफगान राज्य को महत्वपूर्ण स्थान दिलाता है।
स्मरणीय है कि इस पूरी प्रक्रिया में bihar की भूमिका निर्णायक थी, क्योंकि शेरशाह की प्रशासनिक सुधारों की प्रयोगशाला bihar ही था। तो आइए अब देखते हैं बादशाह अकबर और मुगल राज्य का मजबूत होना। शेरशाह के उत्तराधिकारियों के कमजोर होने के कारण हुमायूं दिल्ली पर 1555 ईस्वी में अधिकार करने में एक बार फिर सफल रहा, परंतु वह ज़्यादा दिनों तक जीवित नहीं रह सका। उसका बेटा अकबर तेरह साल की उम्र में बादशाह बना पंद्रह ईस्वी में। उस समय हिंदुस्तान में मुगल वंश का राज ठीक से जम नहीं पाया था। चारों तरफ से दूसरे राजा मुगलों को खदेड़ने पर तुले थे। अकबर की छोटी उम्र को देखते हुए मुगलों के प्रमुख अधिकारी बैरम खान ने शासन का काम चलाया और अकबर को राजकाज की शिक्षा दी। उसने पहले अपने राज्य को बढ़ाने एवं फिर उसे मजबूत करने का काम शुरू किया। अकबर ने मुगल राज्य को बढ़ाने के लिए कई राज्यों को सैनिक अभियान द्वारा अधिकार में किया। राज्य का आरंभिक विस्तार पंद्रह से पंद्रह के बीच हुआ। उन दिनों आज के मध्य प्रदेश के इलाके में दो महत्वपूर्ण राज्य थे। एक राज्य था मालवा, जहां का राजा बाज बहादुर था, जिसकी राजधानी मांडू थी। दूसरा प्रमुख राज्य गढ़ कटंगा गोंडवाना था। पंद्रह सौ इकसठ एवं पंद्रह ईस्वी में इन दोनों राज्यों पर मुगलों ने अधिकार कर लिया। विजय के बाद मुगल सेनाओं और सेनापति अधम खां को बहुत धन प्राप्त हुआ, जिसे उसने अकबर के पास नहीं पहुंचाया। इसका पता चलने पर बादशाह ने कड़ाई से उस धन को प्राप्त किया। इसके अगले दस वर्षों तक अकबर ने राजपूताना के अधिकांश भाग पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया तथा गुजरात और बंगाल को भी जीत लिया। राजपूत राज्यों में एक महत्वपूर्ण अभियान चित्तौड़ का था। वहां महाराणा प्रताप का राज था। उसने अकबर की अधीनता मानने से इनकार किया और जीवन भर विरोध करता रहा। यद्यपि उसका दुर्गम किला अकबर द्वारा जीत लिया गया था। चित्तौड़ के बाद दूसरा महत्वपूर्ण राज्य रणथंभौर को अकबर के द्वारा जीता गया। इन विजयों के बाद अधिकांश राजपूत राज्यों जैसलमेर, बीकानेर आदि ने अकबर के समक्ष समर्पण कर दिया। इसके बाद अकबर ने गुजरात को अपने अधिकार में किया। यह प्रदेश बाहरी देशों से व्यापार के कारण काफ़ी समृद्ध बन गया था। यह भारत के साथ होने वाले विदेश व्यापार का महत्वपूर्ण केंद्र था। मुगलों के नियंत्रण के पश्चात इससे अच्छी आय प्राप्त हो सकती थी। यहाँ की भूमि भी काफ़ी उपजाऊ थी एवं शिल्पकला काफ़ी उन्नत अवस्था में थी, इसलिए अकबर ने इस क्षेत्र को जीतना जरूरी समझा। इसी विजय की याद में अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया। इसके विषय में हम लोग इकाई पाँच में पढ़ेंगे।
अकबर का ध्यान भारत में एक अन्य उर्वर क्षेत्र बंगाल पर गया। वहाँ अभी भी अफगानों का राज्य था। उसके पड़ोसी bihar पर भी अफगान शासन ही था। पंद्रह ईस्वी में एक भीषण युद्ध के बाद अकबर ने इन दोनों प्रदेशों पर अधिकार कर लिया। यह अफगान अफगानों का आखिरी राज्य था जिस पर मुगलों का अधिकार हुआ। इन विजयों के पश्चात अकबर ने पश्चिमोत्तर सीमांत को सुरक्षित बनाने पर बल दिया। उसने काबुल और कंधार पर विजय प्राप्त की और अफगान कबायलियों के विद्रोह का दमन किया। तदुपरांत दक्षिणी भारत के पठारी क्षेत्रों के राज्यों पर अभियान किया। फलस्वरूप खानदेश पूर्णतः और अहमदनगर आंशिक रूप से उसके शासन के अधीन आ गया। 1602 ईस्वी में राजकुमार सलीम के विद्रोह के कारण अकबर को दक्कन का अभियान स्थगित करना पड़ा। 1605 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। तो आइए अब देखते हैं मुगल राज्य के अमीर। अकबर जब बादशाह बना तो इक्यावन बड़े अधिकारी या दरबारी थे जो अमीर कहलाते थे। इन्हीं लोगों के जिम्मे mughal samrajya का कामकाज था। इन अमीरों में अधिकांश तुरानी थे जो बाबर के साथ तुर्किस्तान से आए थे। इनमें कई बादशाह अकबर के रिश्तेदार भी थे। इनका पूरा समर्थन बादशाह को नहीं मिल रहा था। वे अपने को बादशाह के बराबर समझते थे। उनके पास अच्छी जागीर थी जिसका उपयोग वो स्वतंत्र तरीके से करते रहना चाहते थे। वे यह भी चाहते थे कि बादशाह सभी मामलों में उनकी बात माने। अकबर को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। वह चाहता था कि उसका आदेश सभी लोग माने। अकबर इस स्थिति से निपटने के लिए अस्थायी उपाय किया। उसके दरबार में ईरानी अमीर भी थे जो हुमायूं के साथ भारत आए थे। उसने इन ईरानी अमीरों को बढ़ावा और समर्थन दिया। उससे खुश होकर इन लोगों ने अकबर को पूरा सहयोग दिया। इनका साथ लेकर अकबर ने तुरानी अमीरों को नियंत्रित किया। आइए अब देखते हैं हिंदुस्तानी मुसलमानों को अमीर बनाने की कोशिश। आगे ऐसी कोई समस्या खड़ी न हो, इसलिए अकबर ने कुछ और उपाय किए। उसने हिंदुस्तानी मुसलमानों को भी अमीर बनाने की कोशिश की। वह जानता था कि राज्य मजबूत बनाने के लिए हिंदुस्तान के शक्तिशाली और मजबूत लोगों का समर्थन लेना जरूरी होगा। ऐसे दो सामाजिक वर्ग थे, एक राजपूत और दूसरे जमीन और संपत्ति वाले मुसलमान परिवार जो कई सदियों से भारत में रह रहे थे। दूसरी बात यह कि बादशाह यह भी सोच रहा था कि अगर वह किसी नए समूह को प्रशासन में शामिल करेगा तो वह समूह हमेशा बादशाह का समर्थन करेगा। इस सोच के साथ उसने भारतीय मुसलमानों को दरबार में ऊंचा स्थान दिया। इस नए वर्ग को वह अपने समर्थन से धीरे-धीरे मजबूत बनाता गया। इसका असर यह हुआ कि ईरानी और तुरानी अमीर दोनों नियंत्रित रहें।
आइए अब देखते हैं राजपूतों को अमीर बनाने की कोशिश। भारत के इस शक्तिशाली सामाजिक राजनीतिक वर्ग का समर्थन मुगल शासन को मजबूत बनाने के लिए जरूरी था। अकबर ने यही सोचकर इससे दोस्ती का प्रयास आरंभ किया। राजपूत अपने को स्वतंत्र रखना चाहते थे। उसने राजपूतों को सैनिक विजय और विवाह संबंध की नीतियों को अपनाकर अपने अधीन कर लिया। अकबर ने राजपूत राजाओं के सामने यह बात रखी कि अगर वे उसके अधीन हो जाते हैं तो वह उनके राज्य में उन्हें राज करने देगा और mughal samrajya में उन्हें अमीर बनाया जाएगा। दूसरे क्षेत्रों में उन्हें जागीर भी दी जाएगी। कुछ राजपूत राज्य इस प्रस्ताव को मानकर मुगल अमीर बन गए। इस तरह अकबर राजपूतों को अपना समर्थक बनाया। उनकी धार्मिक भावनाओं का सम्मान करने के लिए तथा बहुसंख्यक हिंदुओं का समर्थन प्राप्त करने हेतु पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा कर बंद कर दिया। पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर लेना बंद हुआ। अब इस अध्याय के बचे हुए भाग को अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक आप सबको हमारा यह प्रयास कैसा लगा हमें जरूर कमेंट कर बताएं। हमारे इस चैनल pandey sir ki class को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दूसरों के साथ इसे शेयर करें और हाँ, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें। आपका लाइक करना ही हमारे मेहनत का फल है। धन्यवाद। Thank you.